जब बाढ़ में डूब गया था bansi lal का मकान। नमस्कार, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं N1 Live Haryana. जी हाँ, उन्नीस सौ पचानवे में बाढ़ ने मचाई थी हरियाणा में तबाही। हरियाणा के अतीत में किस्से कहानियां हैं तो कई अवसरों पर कुदरती आपदाएं, दंगों ने यहां तबाही भी मचाई है। कंडेला कांड से लेकर कादमा कांड तक रिवासा कांड की कहानियां भी हैं। इसी तरह से अनेक बार बाढ़ के चलते भी हरियाणा ने तबाही का मंजर देखा है। हरियाणा में वैसे तो पहाड़ी एवं पूर्वी राज्यों की तुलना में 70 प्रतिशत बरसात कम होती है, पर आज से करीब 28 साल पहले यानी कि उन्नीस सौ पचानवे के मानसून में आई बरसात ने लोगों को बंजारा बना दिया था। भिवानी, रोहतक, रेवाड़ी ने बाढ़ के लोगों को घरों से बेघर कर दिया था। प्रदेश के तमाम 16 जिलों में बाढ़ ने कहर भरपाया था। बाढ़ ने लोगों को बंजारा बना दिया था। गलियों बाजारों में जल भराव हो गया था। हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री चौधरी बंसीलाल का भी भिवानी शहर का मकान पानी में डूब गया था। बरसात ऐसी थी कि बंसीलाल भी बेबस हो गए थे। भिवानी बीएन चक्रवर्ती रोड पर बंसीलाल का घर डूब गया था। भिवानी शहर में पूर्व मुख्यमंत्री बनारसी दास गुप्ता, घनश्याम शराफ के मकान भी बाढ़ की चपेट में आ गए थे। दादरी की विधायक चंद्रावती के घर में भी कई दिनों तक पानी खड़ा रहा। चंद्रावती ने तो विधानसभा के सेशन में भी अपना दुखड़ा रोया। दरअसल उन्नीस सौ पचानवे में आई बाढ़ ने हरियाणा में तबाही मचा दी। 16 जिलों में बीस लाख पैंतीस हजार एकड़ फसल प्रभावित हुई। अट्ठाईस सौ चालीस गांवों और हरियाणा के अनेक शहरों के अट्ठाईस लाख सतासी हजार आबादी पर असर पड़ गया था। सोलह लाख पचपन हजार एकड़ में तो फसल पूरी तरह से बर्बाद हो गई थी। दो लाख पच्चीस सौ अठहत्तर मकान क्षतिग्रस्त हुए थे। जी हाँ, एक सौ अड़सठ लोग भी मारे गए थे। इकतीस सौ सत्तावन मवेशियों की जान चली गई थी। रोहतक के तो हाल बेहाल थे। इसके अलावा समालखा के करीब 20 गांव, कुरुक्षेत्र के 30, मेवात के 15 गांवों में बाढ़ ने तबाही मचाई। जींद ने पोली गांव में 16 किलोमीटर लंबी पानी की शीट बन गई थी। कलायत में नाव का सहारा लेना पड़ा। सोनीपत, रेवाड़ी, कैथल, गुड़गांव, करनाल, यमुनानगर, जींद, पानीपत और फरीदाबाद सबसे ज्यादा चिंताजनक हालात में थे। रोहतक की भौगोलिक स्थिति कटोरे की तरह है। जी हां, सितंबर के पहले सप्ताह में रिकॉर्ड तौर बरसात ने कटोरा नुमा रोहतक शहर को पानी से लबालब कर दिया। काम धंधे चौपट, मकानों दुकानों में पानी, शहर का गांव से संपर्क कट गया, बिजली फोन सब बंद, सड़कें पानी से लबालब, बाजारों में ढेर सारा पानी, हर ओर तबाही का मंजर। उन्नीस सौ पचानवे में आई बाढ़ के बाद अकेले रोहतक में 2000 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ था। रोहतक में 343 गांव में बाढ़ का असर रहा। 7 लाख आबादी प्रभावित हुई। पचपन हजार नौ सौ अठारह मकान क्षतिग्रस्त हो गए। दो लाख चौदह हजार हेक्टेयर में फसल तबाह हो गई। बाढ़ के दौरान रोहतक में सरकारी मदद महज छप्पन करोड़ की हो पाई। दिल्ली के रीजनल प्लानिंग स्कूल की एसोसिएशन प्रोफेसर विनीता यादव की ओर से उन्नीस सौ पचानवे में आई बाढ़ पर किए गए शोध के अनुसार हरियाणा में 23 लाख हेक्टेयर फसल बाढ़ से खराब हुई थी। रोहतक के बाद सबसे अधिक असर भिवानी जिले का हुआ। जी हां, भिवानी में तमाम सरकारी ऑफिसों से लेकर गली मोहल्लों में 4 से 7 फीट जलभराव हो गया। तत्कालीन मुख्यमंत्री बंसीलाल के घर के अलावा भिवानी के लघु सचिवालय, राजकीय senior secondary school, Vaishya senior secondary school, panchayat घर, अस्पताल में पानी भर गया।
हरियाणा में हजारों करोड़ का नुकसान बाढ़ के चलते हो गया था। खास बात यह है कि भिवानी रोहतक जैसे इलाकों में मई से अगस्त तक मामूली बरसात हुई, सूखे का आलम था। एकाएक सितंबर के पहले सप्ताह में बरसात ने कहर मचा दिया। 4 सितंबर तक भिवानी, रोहतक, दादरी के शहरों के अलावा 500 से अधिक गांव में पानी ही पानी हो गया। मुख्य सड़कों से लेकर शहर और गांव को जोड़ने वाली सड़कों पर 3 से 6 फीट पानी जमा हो गया। आमतौर पर हरियाणा में औसत 438 मिलीलीटर, रोहतक में 502 और भिवानी में 304 मिलीलीटर बरसात होती है। उन्नीस सौ पचानवे में बरसात ने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। सितंबर महीने में ही आंकड़ा 400 मिलीलीटर को पार कर गया। वैसे हरियाणा आपदा प्रबंधन की रिपोर्ट के अनुसार इससे पहले भी हरियाणा में उन्नीस सौ सत्तर, अठहत्तर, अस्सी और तिरासी और साथ ही उन्नीस सौ तिरानवे में बरसात ने कहर मचाया था। इससे हटकर हरियाणा से गुजरने वाली घग्गर नदी भी आज़ादी के बाद करीब 14 बार तबाही का मंजर ला चुकी है। डिजास्टर मैनेजमेंट हरियाणा में प्रोजेक्ट अधिकारी के पद पर रही नेहा बिश्नोई की एक रिपोर्ट के अनुसार रोहतक में इससे पहले 1960, 1980 और उन्नीस सौ सतासी में बरसात आई। रोहतक भिवानी के अलावा उन्नीस सौ पचानवे की बाढ़ ने रेवाड़ी के साथ महेंद्रगढ़ के कुछ इलाकों में भी तबाही मचा दी थी। ये थी हमारी खास रिपोर्ट।